एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है global peace index 2023। यानी इस वीडियो में हम सब जानने का प्रयास करेंगे कि वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत की क्या स्थिति है, भारत के पड़ोसी देशों की क्या स्थिति है, इसके अलावा इस इंडेक्स में टॉप फाइव कंट्री कौन से हैं और लीस्ट कंट्री कौन से हैं, यानी सबसे निचले पायदान पे कौन कौन सी कंट्री हैं। इसके अलावा इस वीडियो में और जानेंगे कि global peace index 2023 जो है वो कौन सी संस्था जारी करती है और 2022 की स्थिति के अनुसार भारत की क्या स्थिति है, सुधार हुआ है या नहीं सुधार हुआ है, तो इस वीडियो में हम जानने का प्रयास करेंगे। ये करंट अफेयर्स की दृष्टि से बेहद ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है क्योंकि इंडेक्स से बहुत इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ आप लास्ट तक वीडियो को देखेंगे, वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लास्ट में आप जाते जाते एक वीडियो को लाइक भी दे देंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की, आज की टॉपिक की, global peace index 2023। ये पॉइंट वाइज पॉइंट समझते हैं। global peace index 2023 एक देशों में भारत 126वें स्थान पर है। अब ये global peace index जारी किया जाता है किन आधार पे, तो देश में आंतरिक संघर्ष, शरणार्थी की स्थिति, पड़ोसी देशों के साथ संबंधों आदि मानक के आधार पर global peace index जारी की जाती है। तो आप अगर पड़ोसी देशों की बात करें तो हमारे जो पड़ोसी देश हैं वो चाइना और पाकिस्तान है, जो कि हमारे मित्र कंट्री तो नहीं है, वो दुश्मन कंट्री की ही श्रेणी में आते हैं, जिससे हमारा कॉन्फ्लिक्ट बराबर होता ही रहता है। पाकिस्तान से चार कॉन्फ्लिक्ट हो चुके हैं, चाइना से दो बार कॉन्फ्लिक्ट हो चुका है और 2019 में भी हुआ था, फिर पाकिस्तान से भी 2019 में हुआ था, फिर अभी एलएसी पे टेंशन बना ही है चाइना के साथ। तो आप इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि पीस का मतलब होता है शांति। इस संदर्भ में अगर आप सोचें तो शांति का मतलब ये हुआ कि हमारा जो देश है वो कहाँ कहाँ घिरा हुआ है, किन किन कंट्री से घिरा हुआ है और वहाँ क्या सिचुएशन है। तो ये आधार होता है global peace index जारी करने का। प्लस देश में आंतरिक संघर्ष, आंतरिक संघर्ष भी हमारे देश में होता ही रहता है, जैसे मणिपुर इंसिडेंट्स हुआ, ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स होते ही रहते हैं। शरणार्थियों की स्थिति, तो शरणार्थी भी बहुत सारा आ, आते हैं बांग्लादेश सबसे। तो इन सब की स्थिति को देखते हुए भारत की जो रैंक है वो global peace index ने 126 दिया है। global peace index Sydney स्थित institute for economics and peace द्वारा जारी की जाती है। तो क्वेश्चन आता है कि global peace index किस संस्था द्वारा जारी की जाती है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो आपको ये भी आप याद रखना है कि institute for economic and peace द्वारा जारी की जाती है। अच्छा, ये जितना भी इंडेक्स है ये अलग अलग संस्था द्वारा जारी की जाती है। अगर आपको इसका वीडियो देखना है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। स्टैटिक जीके का प्लेलिस्ट होगा, वहाँ पे आप जाकर देखेंगे तो आपको सारे संस्था द्वारा जितना भी इंडेक्स जारी की जाती है उसका वीडियो बना हुआ है, तो जरूर आप देख लें। मैं वैसा नहीं पढ़ाता हूँ कि मतलब मेरे वीडियो में ऐसा नहीं है, शांति है हमारे वीडियो में, सिर्फ पढ़ाई का बात होता है। तो प्लीज़ आप जाकर देखिए। अगर आप पढ़ने वाले विद्यार्थी होंगे तो आप आराम से वीडियो को देखेंगे, एक एक बात समझेंगे और कॉपी में नोट डाउन करके एग्जाम में यथार्थ उत्तर देंगे। अब बात करते हैं कि ये वाला जो इंडेक्स है global peace index, ये कब से जारी की जाती है, तो ये प्रतिवर्ष 2009 से जारी की जाती है।
आइए समझते हैं global peace index 2023 में टॉप फाइव कंट्री कौन कौन से हैं, यानी सर्वोच्च स्कोर वाले टॉप पांच राष्ट्र। स्कोर का मतलब हुआ जिस देश का स्कोर कम होगा वहां शांति ज्यादा है, जिस देश का स्कोर अधिक होगा वहां अशांति ज्यादा है। समझ में आ गया? तो रैंक एक पे है आइसलैंड, यानी आपसे क्वेश्चन पूछेगा global peace index 2023 में प्रथम स्थान पे कौन सा देश है, तो आइसलैंड है। आइसलैंड को स्कोर मिला है एक दशमलव एक दो चार। दूसरा डेनमार्क है, स्कोर आप देख सकते हैं बगल में एक दशमलव तीन एक जीरो। तीसरा आयरलैंड, स्कोर एक दशमलव तीन एक दो। चौथा न्यूजीलैंड, स्कोर एक दशमलव तीन एक तीन। और पांचवा ऑस्ट्रिया, स्कोर एक दशमलव तीन एक छः। तो ये टॉप फाइव कंट्री हो गए जो कि global peace index 2023 में है। ये पांचों आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि क्योंकि अब पीसीएस जैसे एग्जाम में आपको जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो सिर्फ ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि global peace index 2023 में प्रथम स्थान पे कौन कंट्री है, ऐसा क्वेश्चन का जमाना जा चुका है। आपको ऐसा पूछा जाएगा कि क्रमवार रूप से सजाएं कौन global peace index 2023 में टॉप फोर या टॉप थ्री कंट्री कौन कौन से है, तो ऐसा पूछा जाएगा और ऐसा ऑप्शन भी रहेगा, इसलिए आप कम से कम पांच तो आप याद करके ही जाएं। आइए अब समझते हैं कि सबसे निचले पायदान पे कौन कौन से देश हैं। तो सबसे निचले रैंक वाले सात राष्ट्र, सात मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि आपको पता है हालिया एक साल के दौरान में रूस और यूक्रेन बहुत ही न्यूज में है, तो इस कारण से इन दोनों का भी मैं लिख चुका हूं क्योंकि ये दोनों से एग्जाम में आ सकते हैं प्रश्न। तो सबसे निचले पायदान पे एक सौ तिरसठवें स्थान पे है अफगानिस्तान, जिसका स्कोर है तीन दशमलव चार चार आठ, सबसे अंतिम है और ये पिछले साल भी सबसे अंतिम था, यानी 2022 में भी सबसे लास्ट और 2023 में भी सबसे लास्ट। फिर एक सौ बासठवें नंबर पे है यमन, स्कोर तीन दशमलव तीन पाँच जीरो। एक सौ इकसठवें स्थान पे सीरिया, स्कोर तीन दशमलव दो सौ चौरानवे। एक सौ साठवें स्थान पे है दक्षिणी सूडान, जो कि 2011 में सूडान से अलग हुआ था और ये 2011 में एक स्वतंत्र देश बना था दक्षिणी सूडान, स्कोर तीन दशमलव दो दो एक। एक सौ उनसठवें स्थान पे है कांगो, स्कोर तीन दशमलव दो एक चार। एक सौ अंठावनवें स्थान पे है रूस, स्कोर तीन दशमलव एक चार दो और ठीक उसके ऊपर थोड़ा सा है एक सौ संतानवे स्थान पे यूक्रेन, स्कोर तीन दशमलव जीरो तैतालीस। तो आप रूस और यूक्रेन का याद रखेंगे। इसके अलावा टॉप थ्री राष्ट्र भी याद रखेंगे। इसके अलावा सबसे निचले स्थान पे कौन से टॉप थ्री कंट्री हैं, तो अफगानिस्तान, यमन और सीरिया क्रमशः आप देखे ही। अब देखते हैं कि भारत और पड़ोसी देशों की स्थिति इस इंडेक्स में क्या है। आइए देखते हैं भारत और पड़ोसी देशों की स्थिति। तो इस साल जो है 2023 में global peace index में भारत का रैंक जो रहा वो 126 रहा, स्कोर दो दशमलव तीन एक चार है और ये स्कोर भी आप याद रखेंगे खास करके भारत का। वहीं 2022 में भारत का स्थान 135वां था, यानी 9 पायदान का उछाल हुआ है भारत में, सुधार हुआ है कह सकते हैं। तो 2022 में 135 स्थान पे जहां भारत था, 2023 में 126वें स्थान पे पहुंचा है। और अगर इसके पड़ोसी देशों की बात करें तो भूटान सबसे अच्छे स्थान पे सत्रहवें स्थान पे है, स्कोर एक दशमलव चार नौ छः।
और सेवेंटी नाइन रैंक पे है नेपाल, स्कोर दो दशमलव जीरो जीरो सिक्स। अस्सीवें स्थान पे है चीन, स्कोर दो दशमलव जीरो जीरो नौ। और, और भी तीन चार कंट्री हैं, देख ही लेते हैं। बारे में देखते हैं तो अठासी स्थान पे है बांग्लादेश, स्कोर दो दशमलव जीरो इक्यावन। एक सौ सातवें रैंक पे है श्रीलंका, स्कोर दो दशमलव एक तीन छः। एक सौ पैंतालीसवें स्थान पे है म्यांमार, जहाँ पे अभी मिलिट्री शासन करती है। आ, इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा आप सबके लिए, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। स्कोर मिला है दो दशमलव सात चार एक और एक सौ छियालीसवें स्थान पे पाकिस्तान, स्कोर दो दशमलव सात चार पाँच। अब मुख्य बिंदु ये है कि भारत का आपको रैंक याद रखना है, भारत का स्कोर याद रखना है, टॉप फाइव जो कंट्री है वो याद रखना है, प्लस global peace index कौन सी संस्था जारी करती है इसे भी आप याद रखेंगे, प्लस लिस्ट यानी निचले स्थान पे कौन से टॉप थ्री कंट्री है तो ये भी आप याद रखेंगे। और स्कोर पड़ोसी देशों का आप स्कोर नहीं भी याद रखेंगे तो चलेगा, लेकिन आप रैंक जरूर याद रखें क्योंकि पूछा जा सकता है। तो ये था global peace index 2023 के ऊपर वीडियो। मुझे लगता है कि ये सब एग्जाम में आ सकता है और आप बिहार टीचर में देखे ही थे, बहुत सारे क्वेश्चन हमारे वीडियो से लड़े थे, तो प्लीज़ इग्नोर नहीं करेंगे इसे। और बहुत मेहनत लगता है कि वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ आप सबसे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लें। चलिए जल्दी मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ, किसी और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.